हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे हेयर ऑयल। यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने कलौंजी ले ली है, मेथी ले ली है और ऑयल ले लिया है। ऑयल आपने कोई सा भी नहीं लेना, ऑयल आपने यहाँ पर लेना है कोकोनट ऑयल। यहाँ पर आप देख सकते हो कि पैन मेरा गर्म हो चुका है। यहाँ पर पहले मैं कलौंजी को थोड़ा सा भून लूँगी। एक्चुअली जो कलौंजी होती है ये बिल्कुल बारीक होती है, ये एक आधे मिनट में ही पक जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि धुआँ सा निकल रहा है, इसका मतलब ये पक चुकी है, क्योंकि पैन भी मेरा गर्म था। ये ना अगर आपके बाल झड़ते हैं तो आपको नहाने से पहले लगाना है, आप ट्राई ज़रूर करके देखिएगा। मैंने ट्राई किया हुआ है, इसका जो रिस्पॉन्स है वो बहुत ही अच्छा है। यहाँ पर देखिए कलौंजी को मैं भून लूँगी। अब मैं निकाल लूँगी इसको क्योंकि ये भुन चुकी है। अब मैं मेथी मेथी को भूनूँगी। इसको ना आपने पीसना नहीं है, क्योंकि अगर आप पीसोगे तो उसका उतना फ़ायदा नहीं होता जितना फ़ायदा आपको साबुत भूनने से होता है। यहाँ पर मैं मेथी को भी भून लूँगी। मेथी एक्चुअली थोड़ी सी हाँ मोटी होती है तो इसको थोड़ा सा टाइम लगता है। आपको लो फ्लेम करके इसको धीरे धीरे भून लेना है। कोकोनट ऑयल आप कोई सा भी ले सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आपको इसी कंपनी का लेना है। कोई भी कोकोनट ऑयल हो आप यूज़ कर सकते हो। आप देख सकते हो कि जो हमारी मेथी है वो भी भून चुकी है। अब मैं कोकोनट ऑयल इसमें डाल लूँगी। यहाँ पर मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए थोड़ा सा बना रही हूँ, क्योंकि मेरा पहले से ही बनाया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो पैन था वो बहुत ज़्यादा गर्म था, इसलिए इतना धुआँ उठ रहा है। अभी मैं इसमें दोनों ये <clears throat> चीज़ें डाल दूँगी, मेथी और कलौंजी। जो कलौंजी होती है वो हमारे बालों को काला रखती है और जो मेथी है वो बाल झड़ने से रोकती है। ये मैंने ट्राई किया हुआ है, ऐसा नहीं है कि मैं आपको वैसे ही बता रही हूँ, मैंने ट्राई किया है। इसका जो रिस्पॉन्स है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। आपको एक हफ्ते में ही पता चल जाएगा। नहाने से पहले ही आपको एक घंटा या दो घंटे पहले आपको लगा के रख लेना है और बाद में आपको नहा लेना है। कोई भी शैम्पू यूज़ कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि आपने जो मैं रिकमेंड करूँगी वही शैम्पू यूज़ करना है, कोई भी शैम्पू यूज़ कर सकते हो। इसका कोई नुकसान नहीं है। अगर आपको फ़ायदा नहीं होगा तो आपको नुकसान भी इसका कोई नहीं होगा, क्योंकि जो हम बाज़ार से ख़रीद के लाते हैं तो उसमें तो हमें पता ही है कि केमिकल होगा ही होगा। इसमें कोई भी हम केमिकल यूज़ नहीं कर सकते। अब मैं इसको छान लूँगी। एक्चुअली ये जो मेथी और कलौंजी बची है आप इसको एक बार और यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर तो मेरे पास कम ऑयल था कि मैंने पहले ऑलरेडी बना के रखा हुआ है, तो मैं कम ऑयल में आपको बना के दिखा रही हूँ। ये देखिए हमारा ऑयल रेडी हो चुका है और जो मेथी और कलौंजी बची है आप इसको दोबारा यूज़ कर सकते हो ऑयल में गर्म करके, जैसे मैंने आपको दिखाया है। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा।